हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे, आपके बर्ड भी ठीक ठाक होंगे। स्वागत करता हूँ आप सभी का Indian Budgies and Love Bird channel में। आज का हमारे वीडियो का टॉपिक है बरसात में होने वाले वायरस से अपने बर्ड को कैसे बचाना है। जब monsoon लग जाता है तो अपने बर्ड्स की केयर कैसे करनी है, कैसे डाइट देनी है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, कहीं मत जाइएगा, बने रहिए वीडियो के साथ। जल्दी से सब्सक्राइब करें Indian Budgies and Love Bird channel को, बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलें। वीडियो का टॉपिक शुरू करते हैं दोस्तों कि जब बरसात आती है तो इंसानों को बीमार कर देती है। ये तो एक छोटी सी जान है, परिंदा है, ये कैसे बीमार नहीं हो सकता। तो यही दोस्तों मुझे आज डिस्कस करना है आपसे और आपको इंस्ट्रक्शन देने हैं कि किस तरह से अपने बर्ड की केयर करनी है। जब बरसात आती है तो बर्ड को कौन-कौन सी बीमारियां अटैक करती हैं और फिर बर्ड को किस तरह से बचाना है, कैसे फूड रखना है, कैसे केयर करनी है, कैसे colony में साफ़ सफाई रखनी है, नीट एंड क्लीन रखना है और कैसे बर्ड को फूड प्रोवाइड करना है और फिर जब बर्ड बीमार हो जाता है तो किस तरह से हमें बर्ड का इलाज करना है। तो दोस्तों जब बरसात आ जाती है तो बरसात की जो बूंद होती है, बूंद के अंदर नमी होती है और बरसात की barish में नमी सबसे ज़्यादा होती है। ह्यूमिडिटी लेवल एकदम से बढ़ जाता है जब बरसात आती है। आपने अगर हाइग्रोमीटर लगाया होगा colony में तो आपने देखा होगा जब ह्यूमिडिटी नॉर्मल भी होती है 50 से 70 के बीच में होती है, तो बरसात आने के बाद एक barish के आने के बाद ही ह्यूमिडिटी लेवल एकदम से बढ़ जाता है, तो 80 से ऊपर चला जाता है। तो इसका मतलब यह है कि नमी बढ़ जाती है। उसके बाद अगर दूसरे दिन धूप निकल आती है तो बरसात आने के बाद जब धूप निकलती है तो उससे उमस होती है, हब्स पैदा होता है। ये सबसे ज़्यादा नुकसानदेह होता है। जब वो colony के अंदर हब्स होगा और उमस होगी तो बर्ड को ब्रीथिंग प्रॉब्लम होगी, बर्ड सांस लेने में दिक्कत करेगा और बरसात की नमी की वजह से बर्ड को नज़ला होने लगता है, बर्ड की नोज़ से स्नीजिंग होती है, नज़ला बहने लगता है और सांस की प्रॉब्लम होती है। और बरसात में जो colony गंदगी हो जाती है और जब बर्ड बीट करते हैं वो बीट गीली हो जाती है। गीली होने के बाद जब दाना पड़ा हुआ होता है वो भी बरसात के पानी से गंदगी हो जाती है, उसके अंदर नमी आ जाती है और गंदगी से जो है उसके अंदर कीड़े हो जाते हैं। अगर आप colony साफ़ नहीं रखते हैं तो उसके अंदर कीड़े पैदा हो जाते हैं। और जब दाना गीला हो जाता है, ज़मीन पर पड़ा रहता है तो उसमें गंदगी पैदा होने लगती है, बीमारी पैदा होने लगती है। वायरस आने का 100 परसेंट चांसेस हो जाते हैं कि आपके पास गंदगी में सबसे ज़्यादा वायरस अटैक करता है। जब आप colony को गंदा रखेंगे तो वो सबसे ज़्यादा वायरस अटैक करेगा। तो बरसात में सबसे ज़्यादा बचाने की चीज़ ये है कि आपको colony को नीट एंड क्लीन रखना है, बिल्कुल साफ़ सुथरा रखना है, एकदम सूखा रखना है। colony बिल्कुल गीली नहीं होनी चाहिए। और जब भी आप दाना रखते हैं, सॉफ्ट फूड रखते हैं, उसको खिलाने के बाद आप डेली साफ़ रखें colony को। और जब साफ़ रखेंगे तो बरसात का पानी जैसे भी आएगा वो नुकसान नहीं करेगा, क्योंकि उसके अंदर दाना नहीं होगा और सॉफ्ट फूड फूड नहीं होगा, जो उनकी बीट होती है वो नहीं होगी, तो वो गीले होने से सड़ेगी नहीं, गंदी नहीं होगी, इसकी वजह से बीमारी नहीं होगी, वायरस नहीं आएगा। और जब दोस्तों बरसात आती है तो बर्ड जब दो जब दाना खाता है, जो आप सॉफ्ट फूड रखते हैं वो खाता है, और बरसात का पानी आपकी colony में केज में आता है या उसकी नमी की वजह से, गीले होने की वजह से नमी आती है, तो उसकी वजह से सॉफ्ट फूड में जब आप दाना नहीं बदलेंगे और सॉफ्ट फूड नहीं चेंज करेंगे या देर तक रखे रहने देंगे तो उसके अंदर फफूंदी पैदा होने लगती है, फंगस पैदा होने लगता है। उसकी वजह से बर्ड जो खाता है उससे बर्ड का पेट ख़राब होने लगता है। जब पेट ख़राब होता है वो बर्ड फूड को, फंगस वाले फूड को बर्ड डाइजेस्ट नहीं कर पाता है। डाइजेस्ट नहीं होगा तो बर्ड को मोशन लग जाते हैं, उनकी वेंट गीली हो जाती है, बर्ड के मोशन दिन ब दिन बढ़ते चले जाते हैं और बर्ड की डेथ हो जाती है। इस तरह की बीमारियां आती हैं। और दोस्तों चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि मैं अपने colony को किस तरह से नीट एंड क्लीन रखता हूं जब बरसात आ जाती है। सबसे पहले मैं अपनी colony को देखिए इस तरह से साफ़ करता हूँ। ये आप देख सकते हैं, ये मैंने जितनी भी बीट है इस पत्ती लेनी है लोहे की, और लोहे की पत्ती से इस तरह से साफ़ करना है। जो भी बीटें हैं और जो भी कूड़ा है इसको जो जम जाता है फ़र्श पर, ये सीमेंट है इसके अंदर जम जाता है बीट, और इस तरह से आपको साफ़ करना है, नीट एंड क्लीन करना है। बिल्कुल आप ऐसे साफ़ करेंगे इसको। और फिर दोस्तों मैं अपनी colony को धुलाई करता हूँ, सारी साफ़ सफाई रखता हूँ। तो ये देख सकते हैं मैंने वो पत्ती से साफ़ करके और सारी बीट साफ़ करके मैंने अच्छे तरीके से पानी से धुलाई कर दी है। पूरी दोनों colony को मैंने अच्छे से साफ़ कर दिया है और बिल्कुल ये आप देख सकते हैं बिल्कुल नीट एंड क्लीन है। पानी से धोने के बाद जब colony सूख जाती है, पानी सूख जाता है, तब आपको इसके वन स्प्रे लेना है। चाहे आपके पास अगर विरकॉन एस है आप उससे भी स्प्रे कर सकते हैं। वायरस अटैक ना करे तो बैक्टीरिया इन्फेक्शन होता है उससे बचाता है। ये मैं अपने पास हिमालय का रखता हूँ जो कि बर्ड को नुकसान नहीं करता। तो ये मैंने इस तरह से देखिए ये पानी सूख चुका है तो मैं कोनों कोनों में जाकर इसको अच्छे तरीके से स्प्रे करता हूँ। और ये देख सकते हैं दीवारों पे और नीचे फ़र्श पर पूरे अच्छे तरीके से एक एक चीज़ में वायरस अटैक नहीं करे उसको मैं सब पूरे अच्छे तरीके से पूरे colony को स्प्रे कर देता हूँ। ये आप देख सकते हैं इस तरह से आपको स्प्रे करना है।
और बहुत ही अच्छा स्प्रे हिमालय का, ये मैंने पहले भी वीडियो बना चुका हूँ स्प्रे के बारे में कि काफ़ी अच्छा हिमालय का आयुर्वेदिक है, क्योंकि ये बर्ड को नुकसान नहीं देता। अगर बर्ड की आँख में, चोंच में या दाने में चला भी जाता है तो ये नुकसान नहीं देता। और ये देख सकते हैं ये इस पैसेज का एरिया है और मटकियाँ रखी हुई हैं, लेकिन मैं इधर से ही पैसेज का एरिया को साफ़ करूँगा। ये मैं अच्छे तरीके से पूरी धुलाई कर देता हूँ पैसेज को, पूरी साफ़ सुथरा करके एकदम नीट एंड क्लीन सब में बिल्कुल पानी जितना भी है सब निकल जाता है। मैंने इस तरह से बनाया है कि पानी का निकास कि पूरा colony का पानी निकल जाता है। तो इस तरह से मैं साफ़ रखता हूँ। फिर उसके बाद में फिर उसके बाद में मैं अपना जो भी दाने का पॉट है सब पूरा सर्फ पाउडर से पूरे अच्छे से क्लीन करता हूँ। जो भी मट्टी के बर्तन मेरे पानी के बाउल हैं ये सब इनको अच्छे से साफ़ रखता हूँ। और ये लाहौरी नमक है, ये लाहौरी नमक को भी मैं अच्छे से जूने से साफ़ करता हूँ। ये आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से धो दिया है और इनको एक एक बाउल में इसको रख देता हूँ। तो इस तरह से इसको रखता हूँ। तो ये देख सकते हैं ये मैंने colony के अंदर ये बाउल रख दिए हैं लाहौरी नमक के, और दाने को भी मैं अच्छे से रख दूँगा। और इस तरह से आपको जो है neet and clean colony रखनी है। मैं ऐसे साफ़ रखता हूँ जब भी बरसात आती है। और इसके बाद जो है जो भी वायरस होगा वो अटैक नहीं करेगा। जब आपकी colony नीट एंड क्लीन होगी और साफ़ सुथरी होगी, और फूड भी आपको अच्छे से साफ़ करके देना है और दाने का पॉट और सॉफ्ट फूड का पॉट दोनों को साफ़ करके देना है। और सॉफ्ट फूड थोड़ा सा देना है ताकि बर्ड जल्दी से खा ले, उसको ख़त्म कर ले और दाने के सॉफ्ट फूड के पॉट को फ़ौरन हटा लें। और colony के अंदर barish का पानी नहीं आए, वो आप कोशिश करें कि barish के पानी अंदर तक नहीं पहुँचे। barish का पानी पहुँचेगा और गंदगी होगी तो बीमारी पैदा होगी। और दोस्तों जब बर्ड बीमार हो जाता है तो आप बस एक काम कीजिए कि बरसात में सबसे अच्छा यही है एंटीबायोटिक। मैं टेट्रासाइक्लिन देता हूँ। टेट्रासाइक्लिन आपको चार ग्राम एक लीटर पानी में देना है, यानी कि एक चम्मच से चौथा हिस्सा आपको देना है। तो एक लीटर पानी में आप इस तरह से दे दीजिए और अपने बर्ड को तीन से पाँच दिन तक कोर्स करा दीजिए, बर्ड एकदम ठीक ठाक हो जाएगा। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, और वीडियो अच्छी लगी है तो LIKE कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए channel को। जो भी मेरे न्यू व्यूवर इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जाते जाते channel को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। फिर मिलते हैं नए वीडियो और नए अच्छे से टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।